गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन सुप्रभात बच्चों, आप सब कैसे हो? आशा है कि आप सब घर पर कुशल और सुरक्षित हो। मैं कामिनी, आपकी हिंदी की अध्यापिका। आज मैं आपको हिंदी की मात्राओं को फिर से याद करवाऊँगी। तो बच्चों, पिछली कक्षा में हमने क्या सीखा था? पिछली कक्षा में हमने हिंदी की मात्राओं को अच्छे से पढ़ लिया था। तो आज हम उसी मात्राओं को फिर से दोहराएँगे और याद करेंगे। बच्चों, आपको पता ही है कि स्वरों की मात्राएँ होती हैं, पर व्यंजनों की मात्रा नहीं होती। पर व्यंजनों के साथ स्वरों की मात्राओं का उपयोग करके शब्द बना सकते हैं। तो चलो बच्चों, हम फिर से हिंदी की मात्राओं को दोहराएँगे। बच्चों, पहला स्वर है अ। बच्चों, अ की कोई मात्रा नहीं होती। जैसे एग्जाम्पल दिया है, क हलन और उसके साथ अ जुड़ गया तो क बन गया। उसके बाद आती है आ की मात्रा। आ की मात्रा को कैसे लिखते हैं? स्टैंडिंग लाइन, खड़ी रेखा। जैसे एग्जाम्पल क। क के साथ जुड़ी है खड़ी रेखा तो बन गया का। बच्चों, उसके बाद आती है ई की मात्रा। ई की मात्रा हमेशा व्यंजन के आगे लगती है। जैसे यहाँ उदाहरण में क के साथ लगाई है ई की मात्रा तो बन गई की। उसके बाद आती है बड़ी ई की मात्रा। बड़ी ई की मात्रा हमेशा व्यंजन के पीछे लगती है। जैसे क और क को बड़ी ई की मात्रा तो बन गई की। उसके बाद आता है बच्चों ऊ। ऊ की मात्रा हमेशा व्यंजन के नीचे लगती है। जैसे क को ऊ की मात्रा तो बन गया कु। बच्चों, उसके बाद आती है बड़ी ऊ की मात्रा। ऊ की मात्रा भी व्यंजन के नीचे लगती है। जैसे क को बड़ी ऊ की मात्रा तो बन गया कु।
उसके बाद आती है री की मात्रा। बच्चों, री की मात्रा कैसे लिखते हैं? री की मात्रा जैसे हम इंग्लिश में सी लिखते हैं, उसी तरह लिखी जाती है और यह भी व्यंजन के नीचे लिखी जाती है। तो क को री की मात्रा लगाई तो बन गया क्री। उसके बाद आती है ए की मात्रा। बच्चों, ए की मात्रा हमेशा व्यंजन के ऊपर लगती है। जैसे क के ऊपर ए की मात्रा लगाई तो बन गया के। उसके बाद आती है ऐ की मात्रा। ऐ की मात्रा भी हमेशा व्यंजन के ऊपर लगती है। जैसे क के ऊपर हमने लगाई ऐ की मात्रा तो बन गया, बन गई कई। उसके बाद आती है ओ की मात्रा। बच्चों, ओ की मात्रा कैसे लिखते हैं? खड़ी रेखा और उसके ऊपर तिरछी रेखा, स्टैंडिंग लाइन और उसके ऊपर स्लैंटिंग लाइन। तो जैसे क को ओ की मात्रा लगाई तो बन गया को। उसके बाद आती है औ की मात्रा। औ की मात्रा कैसे लिखेंगे? खड़ी रेखा और उसके ऊपर दो तिरछी रेखा, स्टैंडिंग लाइन और उसके ऊपर टू स्लैंटिंग लाइन। जैसे क को औ की मात्रा लगाई तो बन गया कौ। उसके बाद आती है अंग की मात्रा। अंग की मात्रा हमेशा व्यंजन के ऊपर लगती है और एक डॉट की तरह लगती है। तो जैसे क को अंग की मात्रा लगाई तो बन गया कंग। अंत में आती है अह की मात्रा। अह की मात्रा कैसे लिखते हैं बच्चों? अह की मात्रा टू डॉट्स होते हैं और वह हमेशा व्यंजन के साथ लिखे जाते हैं। जैसे क को अह की मात्रा लगाई तो बन गया कह। तो बच्चों, मुझे ये बताओ कि आज हमने क्या सीखा? आज हमने हिंदी की मात्राओं को अच्छे से याद कर लिया है। ठीक है बच्चों, धन्यवाद बच्चों, thank you.